राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आप लोगों का स्वागत है। विद्यार्थीगण, पिछली कक्षा में हम लोग प्रकाश के बारे में अध्ययन कर रहे थे। प्रकाश के अंतर्गत हमने यह जाना कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है, प्रकाश के परावर्तन के नियम, गोलीय दर्पण के बारे में, उत्तल दर्पण अवतल दर्पण के बारे में, दर्पण सूत्र, चिन्ह परिपाटी, आवर्धन के बारे में जाना था। उसके बाद हम लोगों ने लेंस के बारे में अध्ययन करना शुरू किया। उत्तल लेंस, अवतल लेंस, लेंस सूत्र, आवर्धन, चिन्ह परिपाटी, अपवर्तनांक के बारे में जाना। और इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने लेंस की क्षमता तथा लेंस के संयोजन के बारे में अध्ययन किया। आज हमारे पास एक नया टॉपिक है, उसका नाम है नेत्र एवं रंगीन संसार। तो नेत्र हमारे लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है। इससे हम इससे ही हम दुनिया को देख पाते हैं, समझ पाते हैं। नेत्र को हम इस तरह से समझ सकते हैं कि ये जो हमारा दिमाग है, दिमाग का ही एक एक्सटेंशन है, फैला हुआ भाग है कि अगर दिमाग को कोई सूचना चाहिए कि सामने क्या है तो उसके लिए आंख एक खिड़की के रूप में काम करता है। आंख की सहायता से ही किसी चीज़ को हम देख पाते हैं और देखने के बाद दिमाग के पास वो सूचना जाती है, उस सूचना की वो तुलना करता है। भूत जो पास्ट की इवेंट्स है, पास्ट की जो घटनाएं हैं, उससे उसकी तुलना करता है। उसके बाद वह बताता है कि वह वस्तु क्या है। उदाहरण के तौर पर हम इसे ले सकते हैं कि जब हम इस आंख से किसी व्यक्ति को देखते हैं तो देखने के बाद उस व्यक्ति की सूचना, उस व्यक्ति का जो प्रतिबिंब हमारे दिमाग तक जाता है और दिमाग उस प्रतिबिंब को अपने मेमोरी में, अपनी जो उसकी मेमोरी क्षमता है वहाँ पे वो सर्च करता है, खोज करता है और देखता है कि क्या इस व्यक्ति को मैंने कभी पहले देखा है। अगर पहले देखा हुआ होता है तो दिमाग उससे मिलान करता है कि हाँ, ये यह जो व्यक्ति है उसका नाम ये है, ये यहाँ पर काम करते हैं, ये इतने लंबे हैं, इनका ये नाम है, ये इस तरह से बोलते हैं। सारी सूचनाओं का मिलान होता है। उसके बाद हमें उस व्यक्ति के बारे में सूचना मिलती है कि हाँ, इनसे किस तरह से हमें बात करनी है।
तो ये हमारा दिमाग जो है, दिमाग का ही एक्सटेंशन पार्ट हमारा आँख है। अगर हम आँख को बंद कर लें तो हमारे लिए संसार जो है अंधकारमय हो जाता है और हम जो बाहर की दुनिया है उसे, जो हमारा आँख है इसे छोड़ करके, जैसे हम उसे छू कर महसूस कर सकते हैं, सूंघ कर महसूस कर सकते हैं, उसके बाद सुन कर महसूस कर सकते हैं। आँख जो है सारी ज्ञानेंद्रियों में कहता है कि आँख जो है एक अहम भूमिका निभाता है और ये हर ज्ञानेंद्रियों पर थोड़ा सा ये डोमिनेंट हो जाता है। ऐसे टच का मानते हैं, टच का भी एक डोमिनेंसी है। आँख हमारा ये जो सूंघने वाली कैपेसिटी है या सुनने वाली कैपेसिटी है, इस पर डोमिनेंट करता है। तो आज हम लोग आँख के विभिन्न भागों के बारे में अध्ययन करेंगे। हमारे पास एक आँख का आप मॉडल देख रहे हैं, ये आँख का एक मॉडल है। हमारा आँख इतना बड़ा नहीं होता है। हमारा जो आँख है, आप देख सकते हैं कि जो हमारी आँखें अगर उसे निकाल कर रख दिया जाए तो उसका व्यास जो होगा वो दो पॉइंट तीन सेंटीमीटर होगा। लेकिन समझाने के लिए हमारे पास ये जो आँख का स्ट्रक्चर लिया गया है थोड़ा सा बड़ा है। अब इसे हम देख सकते हैं कि ये आँख, ये जो रेड कलर से हमें दिखाया गया है, ये एक, ये दो, ये नीचे तीन, ये चार और एक यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पाँच है और एक नीचे यहाँ पर जो है, यहाँ पर देख सकते हैं छः है। ये जो आँख की सारी मांसपेशियाँ हैं, इस मांसपेशियों का काम है कि आँख को मूव कराना, आँख को इधर से उधर तक घुमाना। जैसे हम अपनी आँखों को देखते हैं कि जो हमारी आँखें हैं, हम इस आँख को जैसे हम घुमाते हैं, जैसे ऐसे अगर हम देखते हैं, फिर ऐसे देखते हैं, फिर ऊपर देखते हैं, या हम उसे घुमा रहे हैं, तो ये जो घुमाने में जो मांसपेशियां काम करती है यही मांसपेशियां हैं। अगर हमारा ये जो मांसपेशी है, इसका मतलब है कि हमारा आँख ऐसे हो सकता है, ये ये टिल्ट इस तरह से होगा। हमारे पास जो नीचे की मांसपेशी यहाँ पर हम देख रहे हैं, तो ये हमारा ये इस तरह से घूम सकता है ऐसे, ये यहाँ पे है। ये जो मांसपेशी है इससे हमारी आँख जो है इस तरह से ऐसे घूमती है। और ये जो मांसपेशी अगर हमें देखते हैं यहाँ पे, तो इसे इस प्रकार से घूमती है। तो चारों तरफ देख रहे हैं। एक जो तीसरी मांसपेशी यहाँ पर है, तो इससे हमारी ऐसे आंखें टिल्ट होती हैं, यहाँ पे इस तरह से घूम रही हैं। और एक और मांसपेशी हमारे यहाँ पास यहाँ पर है और इससे हम ये जो आंखें हैं वो इस तरह से घूमती है, इस तरह से। तो कुल मिलाकर के ये जो हमारा आई बॉल है, जो नेत्र गोलक है, उसके पास छह मांसपेशियां हैं।
ये जो छह मांसपेशियां, इनका एक नाम भी है जो कि हम लोग जूलॉजी में या आगे कक्षाओं में इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, अभी हमें उतना नहीं पढ़ना है। बस हम इसे मोटे तौर पर हम देख सकते हैं कि ये जो छह मांसपेशियां हैं इनका काम है कि नेत्र गोलक को घुमाना, अलग अलग एंगल से घुमाना, जैसे कि हम लोग घुमाते हैं। उसके बाद ये जो हम पार्ट देख रहे हैं, आँख का जो पार्ट देख रहे हैं, ये पीछे का जो पार्ट है, ये हमारा जो पार्ट है, ये पूरा पार्ट हमारा कहलाता है स्केलरा, है ना। ये इसे हम स्केलरा बोलते हैं। ये हमारा सबसे पहला ऊपर का लेयर है और यही स्केलरा जो है वो आगे आकर के ये ट्रांसपेरेंट पार्ट, ट्रांसपेरेंट पार्ट में ये स्केलरा ही आगे बढ़ करके ट्रांसपेरेंट पार्ट तक पहुंचता है। अब ये स्केलरा की खासियत क्या है कि इसे हम बोलते हैं प्रोटेक्टिव लेयर। प्रोटेक्टिव लेयर का मतलब है सुरक्षा प्रदान करने वाला लेयर। ये जो सबसे ऊपरी सतह है हमारी नेत्र गोलक का, यह हमारे आँख को सुरक्षा प्रदान करता है। और यह जो स्केलरा है, जिसे हम श्वेत पटल बोलते हैं हिंदी में, यह स्केलरा सुरक्षा प्रदान करता है। और इसके पास जो ब्लड वेसल्स जो होते हैं, वैसे महीन महीन नसें जिसमें कि रक्त होती हैं, इसके पास नहीं के बराबर होती हैं। ये जो स्केलरा है इसके पास रक्त की नलिकाएं नहीं होती हैं। और आगे इसका जो फैला हुआ भाग है ये आगे आकर के पारदर्शी भाग यहाँ तक ये चलता है। और ये जो पारदर्शी भाग देख रहे हैं, स्केलरा का ही आगे का जो फैला हुआ भाग, जो ये हमारा पारदर्शी भाग है, इसे हम कॉर्निया बोलते हैं। और कॉर्निया को हिंदी में हम बोलेंगे स्वच्छ मंडल। ये कॉर्निया है, स्केलरा का ही पार्ट है कॉर्निया। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जब हम नेत्रदान की बात करते हैं तो नेत्रदान में हम सिर्फ कॉर्निया को ही डोनेट करते हैं, कॉर्निया को ही डोनेट कर सकते हैं। क्योंकि कॉर्निया को इसलिए डोनेट कर सकते हैं क्योंकि इसके पास ब्लड वेसल्स नहीं के बराबर है। और कोई भी अंग जिसके पास ब्लड वेसल्स है, अगर हम उसे डोनेट करते हैं तो किसी दूसरे के शरीर में जब उसे हम इम्प्लांट करेंगे तो हो सकता है कि बॉडी जो है हमारा उसे एंटी उसके अगेंस्ट में एंटीबॉडीज बना ले। और जब एंटीबॉडीज बना लेगा, हमारा शरीर इस तरह से समझेगा कि वह जो अंग है वह कहीं फॉरेन पार्टिकल, कहीं बाहर से आया है, वो हमें नुकसान पहुंचाएगा और हमारा शरीर उस अंग के विरुद्ध काम करना शुरू कर देगा और उससे जो हमारा अंग है वो फेलुअर होगा, फिर उसी से संबंधित और भी दूसरे अंग जो है वो भी फेलुअर हो जाएंगे। तो ये जो कॉर्निया है, कॉर्निया आसानी से डोनेट किया जा सकता है। और आँख का यही भाग अगर किसी का खराब है तो हम उसे डोनेट करके ठीक कर सकते हैं और वह व्यक्ति देख सकता है। तो ये कॉर्निया है, कॉर्निया को अगर डोनेट हम करते हैं, कोई व्यक्ति अगर किसी भी व्यक्ति की अगर मृत्यु हो जाती है तो चार छः घंटे तक उनकी आंखें जिंदा रहती है। हम उसे ये कॉर्निया को काट कर निकाल सकते हैं
इसमें देखा, इसमें देखा।
और काट कर निकाल सकते हैं और निकालने के बाद हम वहाँ पे जिसकी कॉर्निया ख़राब है वहाँ पर उसे स्टिच कर देंगे और आठ दस दिन पंद्रह दिन के बाद जो है वह व्यक्ति अगर उसका कॉर्निया ख़राब है तो वो देख पाएगा। इस कॉर्निया का काम क्या है, आँख में इसका क्या काम है? तो बाहर का जो प्रकाश है, ये पूरा ट्रांसपेरेंट है, बाहर का जो प्रकाश है उसे ये अंदर आने देता है। सबसे पहला काम ये है कि बाहर का जो प्रकाश है उसे इस कॉर्निया के माध्यम से ये नेत्र के अंदर प्रवेश करता है। दूसरा, अगर आप गौर कीजिएगा तो ये जो हमारा कॉर्निया है इसके इस पर थोड़ा सा उभार है, आप देख सकते हैं। और ये कॉर्निया के अंदर कॉर्निया के अंदर जो है एक नेत्रोद भरा होता है जिसे हम एक्वियस ह्यूमर बोलते हैं। ये कॉर्निया और नेत्रोद ये अपवर्तन का काम करेगा, प्रकाश को मोड़ करके वो नेत्र के अंदर जो है जाने देता है। तो यहाँ ये अपवर्तन का भी काम करता है। तो सबसे पहला जो लेंस होगा आंख का वो कॉर्निया ही होगा। कॉर्निया और नेत्रोद मिलकर के प्रकाश को क्या करेगा, अपवर्तित करता है। अब इसे और इसके अंदर हम लोग जाते हैं कि ये हमारा कॉर्निया है, इसे खोलते हैं हम। तो सबसे पहला जो भाग था हमारा ये था स्केलरा। अब जो दूसरा भाग जो आप देख रहे हैं ये है कोरॉइड। कोरॉइड आंख का एक ऐसा लेयर है, एक ऐसा परत है जिसके पास बहुत सारे ब्लड वेसल्स हैं। और ये स्केलरा को ये देख रहे हैं, इसका ये जो स्केलरा जो वाइट पार्ट है इसको भी न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। और ये जो हमारा कोरॉइड है ये सबसे अंदर का जो भाग है जिसे हम रेटिना, जिसके बारे में अभी हम देखेंगे, रेटिना के कुछ भागों को भी ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। तो ये स्केलरा हो गया, ये सॉरी कोराइड हो गया। अब कोराइड का ही ये हम देख रहे हैं, ये कॉर्नि ये कॉर्निया हमारा यहाँ पे, ये कॉर्निया हमारा, ये कॉर्निया हम देख रहे हैं, कॉर्निया हमारा ये ये निकल गया यहाँ पे। और ये दूसरा जो एक्सटेंशन पार्ट हम देख रहे हैं, कोरॉइड देख रहे हैं, ये जो हमारा दूसरा सतह है ये कोरॉइड है। और कोरॉइड के बाद ये हम जो इसका आगे का भाग देखते हैं, ये चारों तरफ से जो ये गोल बना हुआ है इसे हम बोलते हैं सिलियरी बॉडी बोलते हैं, जिसे हम हिंदी में बोलेंगे पचमाभी पेशियाँ। ये इस तरह से बना हुआ है। उसके बाद ये जो हमारा भाग है, यहाँ पर जो ये रंगीन जो दिख रहा है ये भाग, इसे हम बोलते हैं परितारिका। ये परितारिका है।
अब परितारिका का क्या काम है? तो परितारिका का काम है कि यह प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। ये सिकुड़ सकता है, ये फैल सकता है, ये प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। और ये जो बीच में आप देख रहे हैं डार्क जो ये दिख रहा है, ये जो पूरा ब्लैक है, इसे हम पुतली बोलते हैं, इंग्लिश में इसे हम पुपिल बोलेंगे। तो इसके साइज को ये बढ़ा सकता है और घटा सकता है। इसके साइज को बढ़ाने घटाने में ये परितारिका, जिसे आयरिस बोलते हैं इंग्लिश में, इसका ही अहम भूमिका है। अब ये करता क्या है कि अगर प्रकाश बहुत अधिक है, अगर हम अभी गर्मी का समय है या गर्मी के समय में अगर हम चल रहे हैं बाहर, तो बाहर हमें किसी चीज़ को देखने के लिए कम प्रकाश की आवश्यकता पड़ती है। तो कम प्रकाश की अगर आवश्यकता पड़ रही है तो उसके लिए जो हमारा जो पुतली है वो छोटा हो जाता है, पुपिल छोटा हो जाता है। और इसे छोटा करता कौन है? परितारिका ही करता है। तो परितारिका पुतली को छोटा कर दिया और उसके बाद छोटा करने से तात्पर्य है कि उसके अंदर कम प्रकाश जाएगा और कम प्रकाश में ही हम चीज़ों को देख पाएंगे। लेकिन अगर किसी अंधेरे वाले रूम में हम जाते हैं तो अंधेरे वाले रूम में हम जब जाते हैं तो ये पुतली का साइज बड़ा हो जाता है ताकि हम अधिक से अधिक प्रकाश की मात्रा को अवशोषित कर सकें और चीज़ों को ठीक ढंग से देख पाएँ। अब ये ब्लैक क्यों दिखता है? ब्लैक इसलिए दिखता है, ये काला इसलिए दिखता है कि सारी प्रकाश की मात्रा को ये अवशोषित कर लेगा या अपवर्तन के बाद ये प्रकाश की मात्रा को अवशोषित कर लेता है। तो ये अगर हम समझ सकते हैं कि ये जो परितारिका जो आयरिस है ये एक डायफ्राम है और उसके अंदर ये बीच में जो छिद्र है उसके अंदर ये पुतली है। अब ये जो पुतली है इसका काम क्या है? प्रकाश को अवशोषित करके प्रकाश को यहाँ से लेकर के रेटिना तक जाने देता है। ये ये प्रकाश को अवशोषित करेगा और ये रेटिना तक इसे जाने देगा। अभी जो सिलियरी बॉडी हमारे पास है, सिलियरी बॉडी का एक पार्ट जो है वो आयरिस, ये जो हमारा परितारिका है इसको छोटा बड़ा करने में ये हेल्प करता है। और ये किसका फैला हुआ भाग है? ये कोरॉइड का है। कोरॉइड जो लेयर है, बीच का लेयर है, सबसे सबसे बाहरी लेयर हमारा हमारे पास जो ये वाइट वाला जो आप देख रहे हैं, ये आ, हम इसे बोलते हैं, ये सबसे ऊपर का पार्ट है, इसे स्केलरा बोलेंगे। स्केलरा के अंदर का जो पार्ट है ये कोरॉइड है और कोरॉइड का कोरॉइड ही आगे चल करके ये हमारा आयरिस और सिलियरी बॉडी में ये फैला हुआ है। और आयरिस आयरिस के अंदर बीच का ये भाग है पुपिल है। अब इसे और हम एक बार इसे एक बार और खोलते हैं और यहाँ पे हम देख रहे हैं यहाँ से हमारा ये पुपिल देख रहे हैं, पुपिल हमारा यहाँ पे खुला हुआ है, इसे हम खोल देते हैं। पुपिल खोलने के बाद ये पुपिल के जस्ट पीछे, इसमें इसमें बना हुआ नहीं है, पुपिल के जस्ट पीछे एक लेंस होता है, इसमें नहीं बताया हुआ है, लेंस रहेगा। और लेंस को छोटा करना, लेंस को पतला करना या मोटा करने का काम जो है वो पचमावी पेशियों का होता है। अब लेंस को पतला करना, लेंस पतला कब होता है? तो हमारा जो जो हमारी जो आंखें हैं वो आंखें शिथिल, यानी कि जो एज यूजुअल जैसे आंखें रहती हैं वैसे ही अगर है तो उस समय हमारा लेंस पतला होता है। लेंस पतला होने से तात्पर्य है कि वह प्रकाश की किरणों को बहुत दूर जा कर के मोड़ेगा और हम वैसे में दूर की वस्तुओं को देख पाते हैं। अगर आंख हमारा रिलैक्स है, अगर सिलरी बॉडी हमारा जो है रिलैक्स है, वैसे एज यूजुअल रहता है, अगर उस वैसे है तो जो लेंस हमारा होगा वो पतला होगा और वो प्रकाश जब उससे होकर गुजरेगी तो हम दूर की वस्तुओं को देख पाते हैं। लेकिन जब पास की कोई वस्तु है तो पास की वस्तु के लिए जो हमारी पचमावी पेशियां हैं वो क्या होती है, सिकुड़ जाती है। जैसे वो फैली हुई है ऐसे है, ये रिलैक्स मोड में है। अब जब सिकुड़ जाएगी, मान लीजिए कि ये हमारा इस तरह से अगर हम लेते हैं कि इस तरह से हमारा लेंस जो है, अगर हम लेते हैं इस तरह से लेंस को, इस तरह से लेंस हमारा एज यूजुअल है, है ना, तो ये हमारा लेंस है, ये लेंस हमारा पतला हो गया है, इससे प्रकाश की किरणें जाती हैं और बहुत दूर जाकर के प्रतिबिंब को बनाती हैं। लेकिन अगर हमारा सिलरी बॉडी सिकुड़ जाता है तो सिकुड़ने के बाद ये इस तरह से हो जाएगा, लेंस हमारा मोटा हो गया। अगर किसी नज़दीक की वस्तु को हमको देखना है तो हमारा जो लेंस है वह इस तरह से आ, मोटा हो जाएगा और मोटा लेंस से तात्पर्य है कि वो प्रकाश की किरणों को कम दूरी पर आकर के फोकसित कर देता है और कम दूरी पर आकर फोकसित कर देगा तो हम नज़दीक की वस्तुओं को देख पाएंगे। लेकिन जो हमारी आंखें हैं वो वो जेलिए जेल ये उसमें जो है एक लिक्विड भरा होता है और वह स्किन से बना हुआ है, तो उसके पास एक निश्चित क्षमता है, ज़्यादा इसे मोटा नहीं कर सकते हैं। इसकी जो देखने की जो न्यूनतम दूरी है वो पच्चीस सेंटीमीटर है। पच्चीस सेंटीमीटर से हम आ, से पास की वस्तुओं को अगर देखेंगे तो हमें सिर दर्द होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि हम एक स्वच्छ इमेज प्रतिबिंब नहीं बना पाएंगे। तो इसकी एक एक निश्चित क्षमता भी है। तो यहाँ तक पच्चीस सेंटीमीटर के बाद तक हमारा जो लेंस है वो मोटा हो जाएगा और प्रतिबिंब को आसानी से देख पाता है। तो यहाँ पर हमारा एक लेंस है, लेंस काम करेगा। उसके बाद जो ये पार्ट हमें पूरा दिखाया गया है, इसे हम पार्ट को देख रहे हैं, ये ये पूरा अंतिम पार्ट यहाँ पे है।
अब यहाँ पर आप जो देख रहे हैं, ये स्क्रीन जो हमें दिखाई दे रहा है, ये हमारा रेटिना है। हालांकि ये जो रेटिना है ये इसके बाहर नहीं होकर के रेटिना जो है सबसे अंदर का सरफेस होता है। ये अगर खोलते हैं हम यहाँ पे तो ये सबसे सबसे अंदर का जो सरफेस है वो रेटिना है। लेकिन समझने के लिए ये बाहर बनाया गया है ताकि हम समझ सकें कि ये रेटिना में और क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो रेटिना एक बहुत ही सूक्ष्म झिल्ली होती है, बहुत ही कोमल झिल्ली होती है और इसके इसके पास बहुत सारे प्रकाश सुग्राही जो है तंत्रिकाएं होती हैं, जिससे ये प्रकाश को अवशोषित करती हैं और हमें देखने में मदद पहुंचाती हैं। अब जितने भी प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं हैं उस पर जब प्रकाश पड़ती हैं तो वो कोशिकाएं सक्रिय हो जाती हैं और सक्रिय होने के बाद विद्युत सिग्नल उत्पन्न करती हैं और वह जो विद्युत सिग्नल है वहाँ से उत्पन्न होने के बाद ये हमारा जो है दृक तंत्रिका है, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं ऑप्टिक नर्व। तो हमारे पास ये जो सबसे बाहरी सतह है इसे हम रेटिना कहेंगे। ये बाहर से भी रेटिना है और मेन अंदर पे रेटिना है और ये इसके अंदर जो लिक्विड होता है इसे हम विट्रस ह्यूमर बोलते हैं, जिसे कचाब द्रव बोलेंगे। इसके अंदर ये लिक्विड भरा होता है और ये जो अंदर का जो सतह है ये रेटिना है और प्रकाश यहीं पे आकर पड़ता है। और ये जो रेटिना है, रेटिना के पास बहुत सारे प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं होती हैं और प्रकाश इस ये जो लेंस है इस लेंस से हो करके प्रकाश रेटिना पर कहीं पर भी वो प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं पर पड़ती हैं और वो जो कोशिकाएं हैं वो सक्रिय हो जाती हैं। सक्रिय होने के बाद वो विद्युत सिग्नल उत्पन्न करती हैं और वह जो विद्युत सिग्नल हैं वो इस रेटिना से हो करके आप ये देख सकते हैं, ये जो ऑप्टिक नर्व इसे बोलते हैं, ये बारह नंबर में दिया हुआ है, जिसे हिंदी में हम बोलेंगे दृक तंत्रिका, और इससे हो करके वो ब्रेन तक पहुंचती हैं और ब्रेन जो है फिर उस सूचना को संशोधित करके वह जो प्रतिबिंब है उसका एक अच्छा प्रतिबिंब बनाता है और हमें महसूस करवाता है कि आप ये इस चीज़ को आप देख पा रहे हैं। अब ये जो रेटिना है, जो अंदर का भाग है रेटिना, इसे यहाँ नहीं बना करके ये जो हमारे मॉडल है इसे ऊपर बनाया गया है। प्रकाश अंदर में ही पड़ता है लेकिन इसे ऊपर बनाया गया, आप देख सकते हैं ये ऊपर बना हुआ है। अब इसमें ये एक आप देख सकते हैं ब्लैक स्पॉट है आठ नंबर में, जिसे हम लोग ये ब्लैक स्पॉट ही कहते हैं, इसका नाम है। अब ये जो ब्लैक स्पॉट है इसका का, क्या काम है, तो कहता है कि जितनी भी दीर्घ तंत्रिकाएं वहाँ पे मिलती हैं और आँख का एक ऐसा भाग है जहाँ से अगर हम एक निश्चित दूरी पर एक्टिविटी करते हैं, अगर दो पॉइंट को हम ले रहे हैं तो दो पॉइंट को लेने के बाद हम इस पॉइंट पर किसी भी चीज़ को नहीं देख पाते हैं, इसलिए इसे हम ब्लैक स्पॉट कहते हैं। उसी प्रकार से देखिए सात नंबर में एक दिया हुआ है येलो स्पॉट। ये जो येलो स्पॉट है यहाँ पर सबसे ज़्यादा तीक्ष्ण प्रतिबिंब बनता है। जब हम किसी चीज़ को काफ़ी गौर से देखते हैं या पढ़ते हैं तो ये हमारा येलो स्पॉट वहाँ पे एक्टिव हो जाता है। तो आँख के और भी विभिन्न भाग हैं और जिसकी सहायता से हम चीज़ों को देख पाते हैं। आगे की कक्षाओं में और भी हम आँख के विभिन्न भागों के बारे में पढ़ेंगे और काफ़ी डिटेल में उसको पढ़ेंगे। इसके बाद फिर से हम इसे एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि अभी तक हमने क्या क्या देखा। तो एक बार पहले इसे हम इंस्टॉल कर लेते हैं इस आँख को। तो सबसे पहले हम लोगों ने देखा कि ये हमारा एक नेत्र गोलक है जिसका व्यास दो पॉइंट तीन सेंटीमीटर है। ये जो नेत्र गोलक है इसके पास विभिन्न प्रकार की मांसपेशियां हैं जो कि इसको मूवमेंट करने में, इसको इधर से उधर घुमाने में सहायता पहुंचाती हैं। उसके बाद ये जो सबसे ऊपर भाग है इसे हम स्केलरा बोलते हैं, जिसे हम श्वेत पटल बोलते हैं। और इसे जब हम खोलते हैं यहाँ पे, यही स्केलरा का जो फैला हुआ भाग यहाँ पे देख रहे हैं जो पारदर्शी है, ये हमारा कॉर्निया है जिसे स्वच्छ मंडल बोलते हैं। इसका काम है ये प्रकाश को बाहर से अंदर प्रवेश करने में सहायता पहुंचाता है। और ये इसके ये जो हमारा स्वच्छ मंडल है, स्वच्छ मंडल और ये जो परितारिका है इसके बीच एक द्रव भरा होता है जिसे हम लोग नेत्रोद कहते हैं। ये हमारा एक्वेस ह्यूमर कहलाता है इंग्लिश में। दूसरा जो लेयर है ये लेयर हमारा कोरॉइड है। और ये जो स्केलरा था, ये जो हमारा सतह है, इसके पास ब्लड वेसल्स नहीं के बराबर होते हैं। और इसीलिए हम लोगों ने बात किया कि ये जो हमारा कॉर्निया है इसको हम लोग डोनेट कर सकते हैं। दूसरा भाग कोरॉइड है। कोरॉइड में बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं और ये स्केलरा को भी और कॉर्निया के कुछ भागों को भी ब्लड और न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। और ये जो कोरॉइड है इसका ही आगे चलकर देखेंगे सिलियरी बॉडी है। सिलियरी बॉडी के बाद हमारा ये देखते हैं उसी का एक पार्ट है ये परितारिका, जिसे इंग्लिश में आयरिस बोलते हैं। और परितारिका के बीच का जो एक छिद्र है जिसे हम लोग पुपिल बोलेंगे। तो परितारिका का काम है कि प्रकाश की मात्रा को नियंत्रण करना कि कितना कितनी मात्रा में प्रकाश जो है पुपिल से होकर के अंदर जाना है। तो ये जो परितारिका है पुपिल की साइज को बढ़ा सकता है और घटा सकता है। उसके बाद ये जो पुपिल है ये हमेशा ब्लैक होता है क्योंकि ये प्रकाश को अवशोषित कर लेता है और अवशोषित करने के बाद ये प्रकाश को यहाँ से होकर रेटिना तक जाने देता है। उसके बाद इस ये जो हमारा पुपिल है इसके जस्ट पीछे, इसके तुरंत पीछे हमारे जो है लेंसेज होती हैं और लेंस लेंस का लेंस हमारा जो है आँख के अंदर वो सिलियरी बॉडी से बैलेंस्ड होता है, वहाँ से वहाँ पे वो जुड़ा होता है। और सिलरी बॉडी का काम है लेंस को पतला रखना और उसे मोटा करना। पतला से मतलब है कि वह दूर की वस्तुओं को देखने में हमें सक्षम बनाएगा, और जब वह सिकुड़ करके लेंस को मोटा करता है तो उसे हम पास की वस्तुओं को देख पाते हैं। और लेंस के बाद जो है एक लिक्विड इसमें इसके अंदर भरा होता है जिसे हम विट्रियस ह्यूमर बोलेंगे, कचाप द्रव बोलते हैं। और उसके बाद का जो सतह है, अंदर का जो सतह है वो हमारा रेटिना है, और रेटिना के पास बहुत सारे प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं होती हैं, और जब प्रकाश इस पर पड़ती हैं तो वो जो कोशिकाएं हैं वो सक्रिय हो जाती हैं। सक्रिय होने के बाद विद्युत सिग्नल उत्पन्न करती हैं, और वह विद्युत सिग्नल वहाँ से होकर दृक् तंत्रिका से होकर यह हमारे मस्तिष्क तक पहुँचती है। मस्तिष्क उस सूचना को संशोधित करते हैं और हमें उस वस्तु को देखने में सहायता पहुँचाते हैं। अब इसी में इसका जो अंदर का जो रेटिना है इसे बाहर बनाया गया है। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास ब्लैक स्पॉट है जहाँ पे हमें चीज़ें स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, चूँकि यहाँ दिक् तंत्रिका उसी पॉइंट पर आकर मिल जाती हैं। उसी प्रकार से हमारे पास एक येलो स्पॉट है। येलो स्पॉट पर हम चीज़ों को काफ़ी शार्प, काफ़ी ठीक ढंग से देख पाते हैं। जब हम चीज़ों को पढ़ रहे होते हैं या गौर से देखते हैं तो ये हमारा जो येलो स्पॉट है वो एक्टिव हो जाता है। तो इस प्रकार से आज हमने आँख के विभिन्न भागों के बारे में जाना। अब इसके जो विभिन्न भाग हैं उसकी परिभाषाओं को हम लोग देखेंगे अगली कक्षाओं में, और तब तक के लिए धन्यवाद।